जेहन आप देख रहे हैं तुरंतने उच एक मिनट पहले आई एक बड़ी खबर अभी अभी हुआ बड़ा और बेहत दुखद हालसा उत्राखड में अचानक लगा लाशों का पहाड आकाशिय बिजली का कहर चार सो जिंदगियां खत्म चारो तरफ जेख वुकार मचा हड़ कंप लोग थर्राए रोजी रोटी का संकट हर कोई रोपड़ा मौनजून की दस्तर के साथ ही उत्राखड में मौसम का कहर भी ढाने लगा है कुदरत की कहर की ऐसी ही एक खबर आज राज के बागेश्वर जिले से सामने आ रही है जहां कपकोट तहसिल के जुनी क्षेत्र क पांकू टॉप में आकाशी बिजली गिरने से जंगल में घास चरने गई लगबग 400 बकरियों की मौत हो गई है आपदा अधिकारी शिखा सुयाल ने खबर की पुष्टी करते वे बताया कि कपकोट तहसिल क्षेत्र के जुनी पांकू टॉप में चरवाहों की बकरियों पर वजरपात हुआ है सुचना मिलने पर पशुपालन और राजस्व विभाग की टीमों ने मौके पर पहुँचकर मौएना करने के उपरान 400 से अधिक बकरियों की मरनी के पुष्टी की है इतनी बड़ी संक्या में एक साथ बकरियों की मौत से पशुपालक का बेहत नुकसान हुआ जिससे उसकी कमल तूटना लाजमी है समन्मेक शेत्रिय विधायक शुडेस गढ़िया ने खबर का स्वता संग्यान लेते वे दूरभाश के माध्यम से राजस्व टीम और पशुपालन विभाग को नुकसान का मौएना कर शीग्र मौवजे की कारवाई करने के निद हिए